नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। Bigg Boss season 16 के घर के अंदर आई है बड़ी खबर, बड़ी अपडेट ओपनिंग वोटिंग ट्रेंड से जुड़ी। जी हाँ, ओपनिंग वोटिंग ट्रेंड जो है वो सामने आ चुकी है। अब ओपनिंग वोटिंग ट्रेंड के अकॉर्डिंग कौन निकला आगे, कौन रह गया पीछे, और साथ ही साथ किस किस कंटेस्टेंट के बीच में कांटे की टक्कर हुई, और यहां पर आपको बताना चाहते हैं कि कौन रह गया सबसे पीछे, ये सारी की सारी बातें जो हैं आज हम आपको पूरे विस्तार से बताएंगे दोस्तों आज के इस खास रिपोर्ट में। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel quick TV news को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले क्विक टीवी न्यूज को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को नहीं दबाया दोस्तों तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें। चलिए आपको बताते हैं कि ओपनिंग वोटिंग ट्रेंड का नतीजा आखिर क्या निकला। इस हफ्ते घर से बेघर होने के लिए तीन कंटेस्टेंट जो हैं वो नॉमिनेटेड थे। एक का नाम है यहाँ पर सुंबुल तौकीर खान, सुंबुल तौकीर खान और दूसरी है प्रियंका चहर चौधरी। तीसरी कंटेस्टेंट है शिव ठाकरे एमसी स्टैन से अलग हुई यहाँ पर गोरी ना गोरी। तीनों कंटेस्टेंट में से कौन घर से बाहर होगा, कौन आखिरी पायदान पर है, ये बात तो आप सभी दर्शकों को पता ही होगा दोस्तों, क्योंकि सुंबुल और प्रियंका की जो आर्मी है वो काफी बड़ी है। अब सुंबुल और प्रियंका के बीच में कांटे की टक्कर हुई है। अब इस कांटे की टक्कर में कौन निकला आगे, कौन रह गया पीछे, तो आपको बता दें दोस्तों यहां पर सुंबुल तौकीर खान को जो है सबसे ज्यादा वोट्स मिले हैं। सुंबुल तौकीर खान जो है नंबर वन की पोजीशन पर हैं वो ओपनिंग वोटिंग ट्रेंड में। नंबर वन पोजीशन पर जरूर है, लेकिन उनको झटका भी लग रहा है, और वो झटका इसलिए लग रहा है क्योंकि दूसरे पायदान पर प्रियंका चहर चौधरी से मात्र कुछ वोटों में ही वो आगे हैं सुंबुल, और ये फासला जो है वो कभी भी बदल सकता है। ये जो फासला है, ये जो डिफरेंसेस है दोनों के बीच में, ये कभी भी बदल सकता है। सुंबुल थोड़ी सी आगे इसलिए निकल गई थी क्योंकि शालीन को उन्होंने करारा जवाब दिया, टीना को उन्होंने करारा जवाब दिया, दोनों से वो लड़ी, दोनों से वो भिड़ी, और इस वजह से वो नंबर वन, मतलब नंबर वन जो है वो कुछ हद तक जो है वो आगे गई। और इससे जुड़ी सारी अपडेट, सारी बातें जो हैं आप सभी दर्शकों को हम ऑलरेडी जो है वो बता चुके हैं। इसी वजह से सुंबुल को थोड़े ज़्यादा वोट्स मिले, और प्रियंका भी कम नहीं है, प्रियंका के भी बहुत ज़्यादा वोट्स हैं, और प्रियंका के बीच तो प्रियंका तो बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी है, सोशल मीडिया पर भी पॉपुलर है, तो उनके आदमी भी लगे हुए हैं। अब यहाँ पर नंबर वन की जो रेस बनी हुई है, अब इसमें देखते हैं कि फाइनल जब क्लोजिंग वोटिंग ट्रेंड जब सामने आएगी तो उसमें कौन आगे रहेगा, ये देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा दोस्तों। बहुत बड़ी अपडेट जो है वो निकलकर यही सामने आ रही है। और आखिरी पायदान की बात करें तो आखिरी पायदान पर गोरी नागोरी हैं।
जो कि वीकेंड के वार के एपिसोड में पूरी तरह से एक्सपोज हुई और वीकेंड के वार के एपिसोड में एक्सपोज होने के बाद वोटिंग ट्रेंड में मतलब एलिमिनेशन मतलब नॉमिनेशन में वो आई और नॉमिनेशन में आई और नॉमिनेशन में आने के बाद इनका पत्ता जो है पूरी तरह से कट सकता है। क्योंकि अब आपको बताना चाहते हैं लास्ट वीकेंड के बारे में इनको पूरी तरह से एक्सपोज क्यों किया। तो ये जो थी ये एक मतलब पूरी तरह से भेड़ चाल में जो है वो आगे बढ़ रही थी। अब मेकर जो है इन्हीं को टारगेट कर रहे थे, तो इसी वजह से जो है मेकर्स ने सबसे पहले उस भेड़ चाल में से गोरी को अलग किया। तभी तो शेर जो है वो शिकार करता है और यहां पर Bigg Boss के मेकर शेर बने और गोरी नागोरी को टारगेट।